नमस्कार TechTubers, स्वागत है आपका प्रो टेक्नोलॉजी यूजर्स की इस वीडियो में। और ये है ninth day full video editing course Filmora के लिए। So let's get in. तो आज छोटा सा टॉपिक है एक्सपोर्ट के बारे में, इसे हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे। ये मेरा पुराना प्रोजेक्ट है, अभी कुछ देर पहले वीडियो आई होगी, ये उसी का प्रोजेक्ट है, मुझे अब इसे एक्सपोर्ट करना है। तो आपका जब प्रोजेक्ट बन जाएगा तो आपने यहाँ पे क्लिक करना होता है एक्सपोर्ट बटन पे, या फिर आपको ऊपर भी ऑप्शन मिलते हैं एक्सपोर्ट के। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन है, export to device, upload to YouTube, upload to Vimeo, लेकिन आप पहले इसको एक्सपोर्ट ऐसी कीजिए और उसके बाद आपने अपलोड करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है एक्सपोर्ट करने के बाद जब आप अपनी वीडियो देखें तो उसमें थोड़ी सी खामियां हो और कुछ आपको इम्प्रूवमेंट करनी हो। तो वही ऑप्शन यहाँ पे भी हैं इधर उधर अपलोड करने के। हम लोकल में जाते हैं, यहाँ पे आपने नेम डालना होता है कि वीडियो का क्या नेम होगा, और सेव टू में आपने यहाँ पे क्लिक करके लोकेशन दे देनी होती है। इसके बाद फॉर्मेट है अलग अलग। अगर आप यूट्यूब के लिए अपलोड करते हैं तो एम पी फोर ही आपने रखना चाहिए। नीचे enable G B U accelerated video encoding होता है, यानी अगर आपका ग्राफिक कार्ड थोड़ा अच्छे लेवल का है तो ये उसे यूज़ करेगा एनकोडिंग के लिए, जिससे थोड़ा सा फास्ट और अच्छे से हो सकता है वीडियो रेंडरिंग हो पाए और वीडियो एक्सपोर्ट हो पाए। अब यहाँ पे हमें क्लिक करना होता है सेटिंग्स में। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि किस टाइप की वीडियो आपको चाहिए। एनकोडर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ये दोनों फॉर्मेट यूट्यूब को सपोर्ट करती हैं। रेजोल्यूशन आप यहाँ पे फुल एच डी रख सकते हैं, एच डी रख सकते हैं और अलग-अलग रेजोल्यूशंस यहाँ पे हैं और कस्टम भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। फ्रेम रेट आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप जितना भी इसको कम करते हैं उतना ही वीडियो का साइज़ भी कम हो जाता है, तो अपलोड करने में आसानी रहती है। और अगर आपको कन्वर्टर चाहिए तो उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, आप चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में लिख दीजिए। बिट रेट यहाँ पे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैं इसे कम ही रखता हूँ ज़्यादातर, इससे वीडियो की क्वालिटी में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। लेकिन अगर आप इसे कम करते हैं तो अपलोड करने के लिए जो साइज़ है वो भी बहुत कम हो जाता है। ऑडियो एनकोडिंग यहाँ पे हमें ए ए सी मिलती है, चैनल स्टीरियो, मोनो या फिर 5.1 सराउंड साउंड कर सकते हैं। मोनो होता है कि एक ही बेस पे आवाज़ आएगी, जितने भी स्पीकर्स होंगे सब में बराबर आवाज़ आएगी। स्टीरियो वो होता है कि जिस हिसाब से बना है दो स्पीकर के लिए गाना या फिर कुछ भी, वो उसी हिसाब से आएगी कि जैसे कुछ गानों में आपने ज़्यादा ध्यान दिया हो तो आपको पता होगा कि कुछ इंस्ट्रूमेंट्स लेफ़्ट स्पीकर्स में आते हैं और कुछ राइट स्पीकर्स में, और 5.1 पाँच स्पीकर्स के लिए होता है। तो हम इसे ज़्यादातर स्टीरियो ही रखते हैं ताकि ये सब में यूज़ हो पाए। सैम्पल रेट आप चेंज कर सकते हैं कम और ज़्यादा।
बिट रेट भी यहाँ पे ऑप्शन है। तो हो सकता है अगर आप यहाँ पे रेजोल्यूशन चेंज करते हैं, फ्रेम रेट चेंज करते हैं, फिर एनकोडर चेंज करते हैं और वो नहीं रखते हैं जो आपने प्रोजेक्ट की सेटिंग में रखा था, तो एक्सपोर्ट करने के बाद वीडियो पे कहीं पे कुछ चीज़ें गायब हो जाएंगी। वीडियो भी गायब हो सकती है, ऑडियो भी गायब हो सकती है, जो आपने टेक्स्ट डाला है वो भी गायब हो सकता है, ट्रांजिशंस गायब हो सकते हैं और भी बहुत कुछ हो जाता है अगर आपका पीसी ज़्यादा अच्छे स्पेक्स का नहीं है तो। तो आपने इसको ऐसे ही रखना चाहिए ज़्यादातर अगर आपके स्पेक्स अच्छे नहीं हैं, बाद में आप कन्वर्टर से उसे कन्वर्ट कर लीजिए, या फिर आप दोबारा एक नया प्रोजेक्ट बना के उस वीडियो को इसमें डालिए और फिर यहाँ से चेंज करके ओके कर दीजिए। तो ये सारे ऑप्शंस थे। यहाँ पे और भी फॉर्मेट्स हैं, उनमें हमारा साइज़ भी चेंज होता है और यहाँ पे एनकोडिंग भी चेंज हो जाती है, ऑप्शंस अलग हो जाते हैं, फ्रेम रेट चेंज करने का ऑप्शन और ज़्यादा मिल जाता है, कभी-कभी कम मिलता है किसी में। तो हम ज़्यादातर एम पी फोर ही करते हैं, तो मैं एम पी फोर में ही आपको बता रहा हूँ। तो छोटा सा टॉपिक था एक्सपोर्ट के बारे में। कुछ नए नए फीचर्स आए हैं फिल्मोरा के नए वर्जन्स में और आते रहेंगे आगे के वर्जन्स। कुछ नए फीचर्स आए हैं फिल्मोरा के नए वर्जन में और आते रहेंगे आगे के फीचर्स में, तो उसे मैं कवर करते रहूँगा अपनी वीडियोस के ज़रिए। आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और कल की वीडियो में हम फाइनल बातें करेंगे फिल्मोरा के बारे में, कुछ टिप्स भी दूंगा। तो कल की वीडियो भी बहुत ज़्यादा शानदार होने वाली है। चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे बस आपने फाइनलाइज करके एक्सपोर्ट में क्लिक करना है और आपकी वीडियो वहाँ पे एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगी जहाँ पे आपने सिलेक्ट किया है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं कि साउंड रिमाइंडर आपको चाहिए, नोटिफिकेशन जो आवाज़ होती है विंडोज़ की वही आवाज़ इसमें आ जाती है। शटडाउन कंप्यूटर जैसे ही कंप्लीट होगा वीडियो बनना, वैसे ही कंप्यूटर बंद हो जाएगा और डू नथिंग में ये कुछ भी नहीं करने वाला। हम इसे बीच में पॉज भी कर सकते हैं अगर हमारा पीसी स्लो वर्क कर रहा है तो हमें फटक से कुछ क्रोम या फिर एज ये सब खोलना है तो उतनी देर के लिए हम इसको पॉज कर सकते हैं और फिर बाद में रिज्यूम कर सकते हैं। तो ये सब था आज की वीडियो में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो देखने के लिए thanks TechTubers. Video अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिए और ज़्यादा ही अच्छी लग गई तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।